एसिया कप में पाकिस्तान के खिलाब ऐसी होगी 15 संदसिया टीम इंडिया केल रावल बाहर रिंकू और यसस्वी को बड़ा मौका फेंस के लिए क्रिकेट का तेवहार आई पील खत्म हो चुके हैं और भारतिय टीम अपने अलग शफर पर निकॉल चुकी है अगले कुछ महीनों में फिर से क्रिकेट का मौसम आएगा जिसमें टीम इंडिया के खिलारियों के बले से आतिशी पारी देखने को मिलेगा एसिया कप के बनते बनते बिगरते हालातों में बी सी सी आई कुछ समय में एसिया कप के टीम इंडिया का ऐलान कर सकता है इस टीम में खास बात ये होंगे कि इन में नए अवर जुआ चेहरे होंगे जिन्हें IPL के प्रदर्शन के अधार पर मौका दिया जा सकता है एसिया कॉप के लिए जल्द हो सकती है टीम का ऐलान एसियन की रिकेट ताउंसिल ने साल 2023 के एसिया कॉप के मेजबानी करने की जिम्यदारी पाकिस्तान को दे चुकी है जिसके कारण BCCI और भारतिय टीम ने पाकिस्तान जाकर खेलने के लिए मना कर चुके हैं तब से फंस ये उमीर लगा रहे हैं कि ये सिया कॉप का खेल खेला जा सकता है इसी के साथ BCCI जल्द ही टीम इंडिया के 15 सदस्य टीम का एलान कर सकती है जिसमें कई नए चेहरे दिखने को मिलेंगे हाला कि बड़े खेलारी बाहर भी दिख सकते हैं इनमें अपने पायर के चोट के कारण केल रहुल बाहर हो सकते हैं वही कुछ नए खेलारी जैसे SSV, जैसवाल, तिलक बर्मा और रिंकुशिंग जैसे खेलारीयों को मौका दिया जा सकता है SSV, तिलक और रिंकुशिंग को मिल सकता है मौका साल बजर टेश में, एसी अक अपने भारतिया टीम पाकिस्तान के खिलाफ एक अलग ही रूप में उतरेगी पुरी भारतिया टीम युगा खिलारीयों से भरी होगी इस बाद टीम इंडिया में कोई खिलारी डेब्यू करते हुए नजर आशकते हैं इसमें आईपील के सबसे ज़्यदा उभर कर आये खिलारी या शश्मी जैस्वाल का नाम सबसे पहले आ रहा है कि उस खिलारी ने आईपील के खेल में जबदस्त परदर्शन किया है इनके परदर्शन को देख कर कि पूर्व खिलारी ने इनको मौका देने की बात किया है इसके बात नाम आता है रिंकु शिंका जिन्होंने एक फिनिशर के रूप में टीम इंडिया के लिए पहचान बनाई है तो वहीं तीलक बर्मा ने एक अच्छे आउल्राउंडर के क्वाड इस परकार हो शकती है शुम्मन गेल रोई सर्मा कप्तान बिराट कोली इसान किशंद बिकेट कीपर यसस्वी जैसवाल तीलक बर्मा रिंकु शिंग सुरिक हुमार यादव सेयर हार्दे पांड्या रबिंदर जडेजा अक्षर पटेल मौमत समी मौमत सिराज और जड़ बेंदर चाहल तो दोस्तों हमारी जनकारी कैसी लगी कामेट बचने बदाईएगा और वीडियो को दिल से एक लाइक कीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल नरेंदर के किर्केट पो सब्सक्राइब करना बिलकुन न भूलें मिलते हैं आई साही मजदार दमदार न जाने बाद